हेलो गाइज, वेलकम वेक टो मैं चैनल, और मैं हुँ दीपती, आज मैं आपके लिए सकरगंदी के बहुत जादा टेश्टी और हेल्दी चिप्स की रेस्पी लेखे आज हूँ, आज चुमें सकरगंदी के चिस्ट बना रहे हों, यह इंस्टेंट बन के तयार हो जाते हैं, और इन चिप्स को आप ब्रत में भीखा के इंजॉय कर सकते हैं, आप इने एक बार बनाई है, और लगब 15-20 दिन के लिए आप इने बना के श्टोर करके भी रख सकते हैं, तो फिर चलिए सकरगंदी के हेल्दी और टेश्टी चिप्स बनाना सुरू करते हैं, सकरगंदी के चिप्स बनाने के लिए हमें लंबी साइज वाली और जो बड़ी वाली सकरगंदी होती है, वो चाहिए होगी, अगर आप छोटे साइज की और पतली वाली सकरगंदी लेंगे, तो इसके चिप्स अच्छे नहीं बन पाएंगे, तो यहाँ पर मैंने दो बड़ी साइज की स चिप्स बनाने के लिए सबसे पहले हम अपनी सकरगंदी को छील के तयार कर लेते हैं, और इसी मैंने पहले ही धो के तयार कर लिया है, क्योंकि इसके उपर बहुत ज्यादा मिट्टी लगी होई होती है, तो आप इसे पहले ही अच्छे से धोली जीगा, उसके बाद ही हम इ है, तो यह दिखेए, सकरगंदी में बने के तयार कर ली है, अगर आपकी सकरगंदी में बीच तो उसे आप कटकर के अलग कर दीजिये, क्योंकि अगर आप कीड़ा लगे हुई सकरकंदी का चिप्स बनाएंगे, तो वो चिप्स खाने में टेस्टी नहीं होगा, और हो सकतर उसका टेस्स भी खराब हो, तो जैसे ही हम सकरकंदी को छीलेंगे, उसके बाद हम तुरंत ही उस चिपस काट लेते हैं, तो सकरकंती के चिपस बनाने के लिए मैं इस तरीके की चिपस काटने वाली मसीन का ही यूज करे हूँ जो कि normally सभी के खर में होती है, और इस मसीन को हम सीधे ही अपने बरतन में रख लेंगे जिसमें हमने पानी में ही अपनी सकरकंती को रखा हुआ है, क्योंकि अगर हम अलग से बड़फन में चिप्स काटेंगे तो हम सकरकंती के जो काटेंगे सीदे yangamane में गेटे जायेंगे और हमारे काले अहां फնक हम इसको रख लेते हैं और इसके हम चिप्स काट लेते हैं तो ये देखिए मैंने आपे सकरकंदी के चिप्स काटके तयार कर लिए हैं और आप देखी सकते हैं कि कितने बड़िया और कितने पतले चिप्स काटके हमारे तयार हो गए हैं तो इस तरीके से आप किसी भी चिप्स वाली मसीन से सकरकंदी के चिप्स काटके तयार कर तो ये देखिए मैंने सकरकंदी के चिप्स को साफ पानी में अच्छे से वाश कर लिया है और अब आप देखी सकते हैं कि हमारे सारे चिप्स अच्छे से साफ हो चुके हैं अब हम एक कोटन का साफ कपड़ा ले लेंगे और हमने जो ये सकरकंदी के चिप्स बनाए थे उन्हें हम कोटन के कपड़े पे फैला देंगे इससे इनको पर जो भी पानी है वो अच्छे से सूख जाएगा और सारे चिप्स हम इस तरीके से एक एक करके फैलाएंगे जिससे अच्छे से सूख चाए और लगबग 10-15 मिनिट के लिए हम इने कपड़े पे फैला रहने देंगे 10 मिनिट हो गए हैं और हमारे सकरकंती की जो चिप्स है यह अच्छे से ड्राइ हो चुके हैं यह देखिए इनके उपर जो भी पानी ता वो सूख चुका है तो हमारे चिप्स अब फ्राइ होने के लिए एककम तयार है मैं इने कपड़े पैसे हटा के प्लेट में रख लेती सकरकंती की चिप्स को फ्राइ करने के लिए मैंने ओयल को गर्म होने के लिए रख दिया है तो जैसे ही ओयल में से काफे जैसे हीट आने लगे तभी आप गैस का फ्लेम बिलकुल लो कर दीजिए और लो फ्लेम पर ही हम अपने सकरकंती के चिप्स को ओयल में डाल देंगे औ और जब आप ओयल में चिप्स डाल रहे हों तब आपका गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही होना चाहिए और सकाकंदी के जो चिप्स हैं पहले हम लगबब 2-3 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर ही या आप कह सकते हैं कि लो टू मीडियम फ्लेम पर हम फ्राई करेंगे ताक इससे हमारे जो सकरकंदी के चिप्स हैं वो बहुत ज़्यादा करारे और टेस्टी बनेंगे तो इस प्रोसेस को फॉलो करते हुए आप भी अपने घर पे सकरकंदी के चिप्स ब्रत में बनाईए और खाईए यह बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं तो आप एक बार में सिर्ट उतने ही चिस कड़ाई में डाले जितने की आप अच्छे से ओयल में फ्राइई कर सकते हैं तो जब तक हमारे सकरकंदी के चिप्स फ्राई होके तयार होते हैं मैं आपको दिखा देती हूँगी, सकरकंदी के चिप्स को स्टोर करने के लिए मैंने एक airtight container मंगाया है और ये जो container है ये glass का है और बहुत ही बढ़िया है trio company का मैंने ये container मंगाया है तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये container अंदर से खोल के कैसा लगता है ये देखे कितने बढ़िया shape में और इसकी जो lid है ये transparent है ताकि आप अंदर से भी देख सकते हैं और कितने बढ़िया लग रहा है हमारा ये glass container और इसकी जो ये capacity है ये 800 ml का है और इसके साथ ही मैं आपको इसका price दखा देते हूँ ये 175 का है मैंने इसे online purchase क्या है तो अगर आप इसे online purchase करेंगे तो आपको discount मिल जाएगा अब मैं आपको खोल के भी दिखा देते हूँ ये देखे इसके ऊपर भी लिखा हुआ है कि ये trio company का है और इसके अंदर एक कागज है इसको हम निकाल देंगे और मैं इसे wash कर लेते हूँ और ये देखे देखने में कितना बढ़िया लग रहा है एकतम airtight है हम इसमें अपने सकरकंदी के जो chips अगर हम इसमें स्टोर तो लगबग एक महीने तक बहुत ही आसानी से हम उसे स्टोर करके रख सकते हैं तो अगर आप इसी तरीके के किसी airtight container को purchase करना चाते है तो इसका लिंक आपको description box में में मेल जाएगा तो आप इसे जरूर परचेस करिएगा तो चलिए हम देख लेते हैं कि हमारे जो chips हैं वो अच्छे बिनकुल नहीं लगेंगे तो अब मैं गैस का flame medium to high के बीच में कर देती हूँ जिससे हमारे जो chips हैं अभी आप देखी सकते हैं कि कितने ज्यादा soft हैं और medium to high flame पे हम इनको 1-5 मिनट के लिए और fry कर लेंगे तो यह अच्छे से कुरकुरे हो जाएंगे तो इस तर सकरकंदी के chips को दो मिनट के लिए fry कर लिया है और अब देखे हमारे जो chips हैं यह अच्छे से crisp होने लगी हैं और इनका color आप देखी सकते हैं कि हलका सा change होने लगा है तो हम इनको जल्दी से oil में से निकाल लेते हैं और यही प्रोसेस करते हुए में बाकी बच्चे हुए शकरकंदी के सारे chips को fry करके त्यार कर लेते हूँ तो यह देखें सकरकंदी के इदन कुरकुरे और टेश्टी chips बनके तयार है आप से प्रक्त में जरूर ट्राइ करिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट्स करना बिल्कुल भी न भूलें और मेरे चैनल दीपती मिस्रा किचिन को सब्सक्राइब जरूर करिए तो मिलते हैं एक नही वीडियो के साथ ओके बबाए टेक क्यार